Hey guys, welcome to my channel Somya tarot card reading. और आज इस समय पर क्या एनर्जीज है डियर गाइस आपके पर्सन की, चेक करेंगे टैरो कार्ड में। सो चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा नेक्स्ट नोटिफिकेशन के लिए। So general tarot card reading है ये एंड टाइमलेस रीडिंग है। सो जनरल रीडिंग है, सभी लोग इस टैरो कार्ड रीडिंग को देख सकते हैं। टाइमलेस रीडिंग है तो टाइम बाउंडेशन बिल्कुल भी नहीं है, आप कभी भी इस रीडिंग को देख सकते हैं। एंड रीडिंग स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी लोगों को बता दूं कि इंस्टाग्राम पर आप मुझे फॉलो नहीं कीजिएगा और इंस्टाग्राम पर मैं कोई भी रीडिंग नहीं अपलोड करती हूं और वहां पर आप बुकिंग भी मैं नहीं करती हूं। तो इंस्टाग्राम और फेसबुक पर अगर कोई भी मेरे नाम से आ, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने मेरे फ़ोटो मेरे वीडियोस जो हैं वो अलग अलग चैनल बनाकर और इंस्टाग्राम और फेसबुक पर डाल रखे हैं, तो उनसे थोड़ा अवेयर रहिए। और अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, आपको लगता है कि मैम से बात करनी चाहिए रीडिंग के अबाउट, तो आप मुझसे बात कर सकते हैं। नंबर जो है वो मेरा एक ही नंबर है, nine five four zero one one nine six five zero. इस नंबर पर ही आप मुझे मैसेज करके अपॉइंटमेंट वगैरह लेकर बात कर सकते हैं अगर आप बात करना चाहें तो। तो इस समय की एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग क्या होने वाला है आपकी लाइफ में, आज इस चीज़ को देखेंगे। एंड कमिंग डेज़ में आपकी लाइफ में क्या कुछ आ रहा है, क्या पॉजिटिविटी आपकी लाइफ में आ रही है, या फिर क्या ऐसा है जो आपकी लाइफ में आ रहा है जो आपको जानना ज़रूरी है, तो इन सारी चीज़ों को टैरो कार्ड में देखेंगे। सो एंड बोलना चाहूँगी क्योंकि मेरे को जो इस समय एनर्जीज फील हो रही है वो कहीं ना कहीं इफ़ अगर आप स्ट्रेस में हैं या फिर इफ़ अगर आप नेगेटिव हैं, बहुत ज़्यादा किसी चीज़ को लेकर ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, तो फिर आपको मेडिटेशन, मैनिफेस्टेशन और बहुत ज़्यादा मेडिटेशन करने की ज़रूरत है और पॉजिटिव रहने की। तो चलिए अभी चेक करेंगे कि क्या क्या एनर्जीज आपकी तरफ आ रही है। सो, काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव होकर आप इस रीडिंग को देखिए। सो, यहाँ पर चेक करेंगे तो यहाँ पर जो मुझे कार्ड मिल रहा है उसके हिसाब से आप खुद देख सकते हैं इस कार्ड को। बहुत ही मतलब एक ब्यूटीफुल कार्ड यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है इस टाइम पर ये कार्ड। और आप इस कार्ड की तरफ ध्यान से देखिए, टेन ऑफ कप्स का कार्ड है। ये कार्ड बेसिकली क्या चीज़ को बता रहा है आपकी लाइफ में। देखिए आपकी लाइफ में इस समय पर प्रेजेंट में जो भी सिचुएशन हो रही है, ठीक है, उसको आप काफ़ी ज़्यादा मतलब मुझे ऐसा लग रहा है एनर्जीज को देखकर कि आप काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव रहने के बारे में सोच रहे हो या बहुत ज़्यादा आप कोशिश कर रहे हो कि आप अपनी लाइफ में पॉजिटिविटी को लेकर आओ, पॉजिटिव, लेकिन कहीं ना कहीं बार बार आप ओवर थिंकिंग जो है वो आप करने लगते हो या फिर बार बार आपकी जो ऊर्जा है वो आ, स्ट्रेस करने लगती है या फिर कुछ ऐसा सोचने लगते हो आप किसी बात को लेकर। लेकिन यहाँ पर एंजल्स आपकी तरफ क्या लेकर आ रही हैं, यूनिवर्स आपको क्या देना चाहते हैं, इस चीज़ को जानना ज़रूरी है आपके लिए। क्योंकि यहाँ पर कप्स की एनर्जीज है जो कि आपकी एक मजबूती की तरफ एंजल्स जो है वो आपको गाइड कर रही हैं। आपकी इमोशंस एंड आपकी फीलिंग्स को ध्यान में रखकर ईश्वर आपको वो खुशी दे रहे हैं। आगे आने वाले समय में एक स्टेबिलिटी भी आपको दे रहे हैं एंड हैप्पीनेस भी आपको देते हुए मुझे दिख रहे हैं। तो कमिंग डेज में एक तो मैं आपको ये बोलूँगी कि आपकी लाइफ में हैप्पीनेस लौट कर आ रही है। दूसरी चीज़, अगर आपकी आपका रिलेशनशिप है और कोई ऐसी सिचुएशन या कोई ऐसी कंडीशन आपके रिलेशनशिप में है जिसको लेकर आप काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस हो या काफ़ी ज़्यादा परेशान हो रहे हो और बहुत ज़्यादा उस रिश्ते को आप अपनी लाइफ में, अपनी ज़िंदगी में लेकर आना चाहते हो या पाना चाहते हो, तो मैं आपको बोलूँगी कि जो रिलेशनशिप है आपका वो आगे आने वाले समय में बहुत ही ज़्यादा मुझे स्टेबिलिटी की तरफ जाता हुआ दिख रहा है। एंड एक बहुत ब्यूटीफुल सी एनर्जीज मुझे आपके रिश्ते में यहाँ पर दिखाई दे रही है और ये एनर्जीज यहाँ पर मुझे मैरिड रिलेशनशिप के लिए भी दिख रही है। और अगर आपका कोई ऐसा रिलेशनशिप है जो लव लाइफ है आपकी या कोई भी रिलेशनशिप है, उसकी तरफ भी मेरे को एक बहुत बेहतरीन पॉजिटिविटी आपके लाइफ में आती हुई यहाँ पर दिख रही है। और सिचुएशन को चेक करेंगे, क्योंकि देखिए मेन चीज़ क्या हो रही है कि कप्स में एनर्जीज है। तो देखिए जब भी कप्स में कोई भी एनर्जीज होती है तो सीधा-सीधा वो एक इमोशनल तौर पर उस एनर्जीज को फील करती है। तो कहीं ना कहीं आप इस समय प्रेजेंट सिचुएशन में आप काफ़ी ज़्यादा कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको आपका दिल दुखा रही है प्रेजेंट सिचुएशन में, ठीक है। कुछ पीछे भी पास्ट में भी कुछ ऐसा हुआ है जिसकी वजह से आप आपके अंदर एक ट्रस्ट की कमी हो गई है, ठीक है। आप मतलब किसी भी चीज़ पर बहुत जल्दी से ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं, विश्वास नहीं कर पा रहे, क्योंकि आपने बहुत कुछ खो दिया है या बहुत कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपने सोचा था कि ये आपकी लाइफ में पॉजिटिविटी आएगी या फिर ये चीज़ आपकी लाइफ में आपको मिल जाएगी। लेकिन मैं इस चीज़ को देख रही हूँ एनर्जीज़ को कि कब से ना, तो आपको इमोशनल तौर पर बहुत ज़्यादा वीक देख रही हूँ। ये भी देख रही हूँ कि आप मतलब अपने आप को पॉजिटिव रखने की कोशिश तो बहुत ज़्यादा कर रहे हो, लेकिन किसी ना किसी बात को लेकर आप बार-बार स्ट्रेस में आ जाते हो या फिर हर्ट हो जाते हो। बट टेन ऑफ कप्स आपको ये चीज़ की तरफ संदेश लेकर आ रहा है कि आपके लाइफ में कमिंग डेज में सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिविटी ही मुझे आती हुई दिख रही है और एक स्टेबिलिटी जो आप अपने रिलेशनशिप में चाहते हैं। चाहते हैं कि पर्सन की तरफ से कि वो आपको आ, कहीं ना कहीं कम्युनिकेट करें, या ईश्वर की तरफ से अगर आप न्याय चाहते हो तो मैं यहाँ पर आपको ये भी बोलूँगी कि ईश्वर की तरफ से आपको जस्टिस भी मिलता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है। जिस रिलेशनशिप में आप जस्टिस चाहते थे अपने पार्टनर की तरफ से और वो जस्टिस आपको नहीं मिला, तो वो जस्टिस आपको ईश्वर पूरी तरीके से आपका सपोर्ट करते हुए दिख रहे हैं और ईश्वर की तरफ से आपको बहुत ज़्यादा आपकी जो डिज़ायर है वो फुलफ़िल होती हुई मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर फाइव ऑफ कप्स मुझे अगेन फाइव ऑफ कप्स आया है, लेकिन <laughs> मतलब I am shocking guys, आप खुद देख लीजिएगा, तीन एनर्जीज, थ्री एनर्जीज here, but तीनों ही एनर्जीज कप्स में है, वन टू एंड थर्ड, तीसरा कार्ड, ठीक है। तो ये मतलब बेसिकली इस समय की जो वाइब्रेशन जो है वो ऐसी है कि जैसे कि आप अपनी लाइफ में जो भी चीज़ को बहुत ज़्यादा पाना चाहते थे, ऐसी सिचुएशन हुई कि वो चीज़ तो आपको मिली नहीं, बल्कि बहुत कुछ ऐसा हुआ जिसमें आप मतलब एक होता ना कि हमारी अंतरात्मा, ठीक है, वो तक आप उस तक में आपका जो है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस आपको फील हुआ, ठीक है। और यहाँ पर ये कप्स की एनर्जी सेम उसी सिचुएशन को आपकी बता रही है कि मतलब आज की प्रेजेंट सिचुएशन में भी आप यही सोचते हो कि मैंने सबके लिए इतना कुछ किया, ठीक है, मैंने अपने पार्टनर हो चाहे कोई भी इंसान हो जिसके लिए आप इस रीडिंग को देख रहे हैं कि मतलब बहुत समझाने की कोशिश की, बहुत प्यार जताया, बहुत कुछ किया, सपोर्ट किया, मतलब हर तरीके से आपने उस इंसान को पाने के लिए सब कुछ किया, है ना। लेकिन अंत में आपकी जो एनर्जीज यहाँ पर दिख रही है वो कप्स की ही दिख रही है, अगेन कप्स की दिख रही है। तो मतलब जब बार बार वही एनर्जीज मुझे शो हो रही है तो इसका मतलब कि आपके अंदर कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा मायूसी दिख रही है, बहुत ज़्यादा ऐसी सिचुएशन दिख रही है जिसमें आप किसी चीज़ को लेकर रातों में जाग रहे हो, सो नहीं पा रहे हो, आधी आधी रात में आपकी आँख खुल रही है, चाहे आपका पर्सन हो, पार्टनर हो, क्योंकि आपको ये लगता है कि मैंने इस इंसान इस इंसान को अपनी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस पर्सन समझा था, बट यही पर्सन ने अचानक से मेरी लाइफ में एकदम से मतलब दूर हो गया, या फिर मेरे मेरे को एकदम से मेरे से मूव ऑन हो गया। तो ये जो एनर्जीज दिख रही है ये एक गुस्से को भी दिखा रही है, जो कि आपके अंदर एक गुस्सा भी छुपा होगा डेफिनेटली। अगर आपके साथ ये एनर्जीज रेजोनेट कर रही है कि भाई हर्ट तो आप है ही, क्योंकि जब कोई कोई भी या जैसे सपोज लाइक जब हम किसी के लिए इतना कुछ करते हैं, then उसके बाद भी अगर वो इंसान हमारे को नहीं समझ रहा है या फिर हमारी इम्पोर्टेंस को नहीं समझ रहा है, हमारी कदर नहीं कर रहा है, हमारा इतना कुछ करने के बाद भी, इतना करीब आने के बाद भी वही पर्सन तुरंत किसी अदर पर्सन के साथ बात करने लगा या अपनी लाइफ में किसी अदर पर्सन को उसने बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस समझा, तो मन में एक मायूसी आ जाती है और ट्रस्ट की जो फीलिंग्स होती है वो ख़त्म हो जाती है। तो ये जो कार्ड बेसिकली हमें इसी चीज़ को बता रहा है कि कहीं ना कहीं कुछ ऐसी एनर्जीज हो सकती है जिसमें आप इस एनर्जीज में हो। बट कमिंग डेज में क्या एनर्जीज आ रही है, बट कमिंग डेज में मैंने आपको बोला ना कि यूनिवर्स आपके साथ है, यूनिवर्स आपको सपोर्ट करेगा। देखिए, मैं कई बार इस चीज़ को कह चुकी हूँ कि कोई देखे ना देखे, ऊपर वाला देखता है, ईश्वर देखते हैं, यूनिवर्स देखते हैं। तो आप ये समझ लीजिएगा कि जो आपकी अच्छाइयाँ हैं, है ना, जो आपने सपोर्ट किया या जो आपके अंदर एक ट्रूनेस थी, वो ट्रूनेस आपकी ईश्वर ने देखी और आपको जो रिज़ल्ट ईश्वर देने जा रहे हैं वो रिज़ल्ट बहुत ही ब्यूटीफुल होगा। पूरा सपोर्ट आपको करते हुए यूनिवर्स दिख रहे हैं। कप्स का कार्ड है जो कि बार-बार आपकी ही एनर्जीज को यहाँ पर दिख रहा है। एंड लास्ट कार्ड मेरे पास जजमेंट का आया हुआ है, जो कि कहीं ना कहीं अगर आप, क्योंकि जजमेंट के कार्ड हमें क्या बता रहा है, इस चीज़ को बता रहा है कि आप अपने रिश्ते में, मतलब एक समय ऐसा आया होगा ज़रूर, अगर रीडिंग रेजोनेट कर रही है कि आपको ये लगा होगा कि भाई इतना कुछ कर लिया, अब कुछ नहीं कर पाएंगे, मतलब एक हार सी फील हुई। क्योंकि होता है ना समटाइम्स कि हम जब बहुत ज़्यादा कोई भी कुछ करता है किसी के लिए और उसके बाद भी उधर से रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है, तब इंसान अपने आप को हारा हुआ समझने लेता है, महसूस कर लेता है कि भाई अब नहीं कुछ हो पाएगा। तब ऐसे में मतलब जहाँ पर दी एंड होता है, New Beginning that's वहीं से ही शुरू होती है, ठीक है। तो आप ये समझ लीजिए कि आपकी लाइफ में आपका वही पार्टनर जिसने कल तक आपको नहीं समझा, आपकी भावनाओं को नहीं समझा, आज वही पार्टनर आपकी लाइफ में कमिंग डेज में लौटता हुआ दिख रहा है। दूसरी चीज़, सपोर्ट जो आपने किया वो सपोर्ट आपके पर्सन को किसी और से नहीं मिल रहा है, वो फीलिंग्स, वो भावनाएं उनकी किसी और से नहीं मिल रही हैं। तो यहाँ पर ये एनर्जीज मुझे आपकी दिखाई दे रही है। कुछ और कार्ड्स भी देखेंगे।
मुझे जो वाइब्रेशन मिल रही है उसके अकॉर्डिंग अगर आप निगेटिविटी फील कर रहे हो, और क्योंकि कंट्रोलिंग एनर्जीज मुझे यहाँ पर फील हो रही है, वाइब्रेशन जो मुझे मिल रही है कंट्रोलिंग एनर्जीज है, और आपके पर्सन आज इस चीज़ को बहुत बेहतरीन तरीके से समझ चुके हैं कि जितना आपने उनको जितना आप उनको मतलब पसंद करते हो, जितना आपने उनका उनकी बातों को सुना, समझा, अंडरस्टैंड किया, उतना कोई और नहीं कर सकता, है ना। तो एक तरीके से जो एनर्जीज यहाँ पर इन कार्ड्स में बन रही है ना, वो यहाँ पर एक New Beginning का बहुत तेज़ी से संदेश भी मुझे मिल रहा है कि बहुत मतलब आपकी लाइफ में एक New Beginning होती हुई दिखाई दे रही है आपके पर्सन के साथ, है ना। वो सारी हैप्पीनेस, जिन हैप्पीनेस के लिए आप, जिस हैप्पीनेस के लिए आप तरस रहे हो या जिस प्यार को पाने के लिए आप परेशान हो रहे हो और आपने इतना प्यार दिया सामने वाले को, लेकिन उसके बाद भी आपके पर्सन ने आपको नहीं समझा, आज वही रिलेशनशिप आपको, आप ईश्वर आपका लौटाते हुए मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। कुछ और एनर्जीज को चेक करेंगे, आपके पर्सन की current energies को चेक करेंगे। देखिए यहाँ पर जो एनर्जीज मुझे आपके पर्सन की मिल रही है, उस एनर्जीज में मुझे यहाँ पर आ, कुछ ऐसी सिचुएशन भी दिख रही है आपके पार्टनर की, जिसमें मुझे साफ तौर पर ये दिखाई दे रहा है कि आज ऐसी स्थिति हो गई है आपके रिलेशनशिप में आपके पर्सन की कि वो मतलब आ, समझ चुके हैं काफ़ी चीज़ों को, ठीक है। जिन चीज़ों को शायद आपने कल तक उन्हें बहुत समझाया था या बहुत ज़्यादा आपने उनको बताया था, समझाने की कोशिश की थी, तो वो चीज़ें यहाँ पर दिख रही है। कंट्रोल है इस पर्सन के ऊपर, ठीक है, मेल फीमेल कोई भी हो सकते हैं ये आपके पर्सन। कंट्रोलिंग एनर्जीज मुझे यहाँ पर शो हो रही है। और अगर आपके पर्सन आपके साथ बात नहीं कर रहे हैं और बिल्कुल भी आपकी इनसे बातचीत नहीं हो रही है, तो फिर एक कंट्रोलिंग एनर्जीज को भी मैं यहाँ पर महसूस कर रही हूँ, देख रही हूँ, मुझे जो वाइब्रेशन मिल रही है टैरो कार्ड के हिसाब से, तो इस पर्सन को कहीं ना कहीं कंट्रोल किया जा रहा है, ठीक है, जिस वजह से ये आप, क्योंकि देखो हर कार्ड आपकी लाइफ में एक पॉजिटिविटी को बता रहा है, हर कार्ड आपसे ये कह रहा है, इतनी देर से मैंने यहाँ पर यही चीज़ों को देखा कि आपका रिलेशनशिप में रियूनियन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। जो पर्सन आपके साथ बात नहीं कर रहा है वो पर्सन कहीं ना कहीं लौट कर आपकी लाइफ में आता हुआ दिख रहा है, बट यहाँ पर जो एनर्जीज आ रही है वो कंट्रोलिंग एनर्जीज को रिप्रेजेंट कर रही है, ठीक है। तो कंट्रोल है और कंट्रोल में ये जो आइज दिख रहे हो आप पीछे से, तो कहीं ना कहीं यही कंट्रोलिंग एनर्जीज आपके रिलेशनशिप में यहाँ पर डिस्टर्बेंस लेकर आ रही है। एंड यहाँ पर ब्लॉसम की एनर्जीज आ रही है जो कि एक एक ऐसी सिचुएशन को भी क्रिएट कर रही है जैसे कि मैरिज होना आपकी लाइफ में। अगर आप शादी करना चाहते हैं लव मैरिज, तो यहाँ पर लव मैरिज का जो है वो सिचुएशन दिखाई दे रही है। बहुत जल्द आपकी लव मैरिज हो सकती है अगर आप शादी करना चाहते हैं अपने ही पर्सन से, तो कहीं ना कहीं आपके साथ इनकी मैरिज हो सकती है। दूसरी चीज़ यहाँ पर अगर थर्ड पार्टी है आप दोनों के बीच में और थर्ड पार्टी का प्रॉब्लम है, आप फेस कर रहे हो थर्ड पार्टी के प्रॉब्लम को, तो यहाँ पर मैं बोलूँगी कि थर्ड आपको और आपके रिलेशनशिप में या फिर आपके पार्टनर को थर्ड पार्टी अलग यहाँ पर नहीं कर पाएगी, डिवाइन आपके साथ है, ठीक है। तो ये चीज़ भी यहाँ पर मेरे को दिख रही है। बैलेंस का कार्ड आया हुआ है यहाँ पर, ठीक है। तो बैलेंस का कार्ड है तो मुझे लग रहा है कि जो एनर्जीज मुझे मिल रही है, अगर आपके पर्सन की फैमिली आपको आ, स्वीकार नहीं रही है या फैमिली आपको ये बोल रही है कि नहीं आ, किसी बात को लेकर फैमिली का प्रॉब्लम या फैमिली का कोई भी इशू आ रहा है, तो आ, जो कमिंग डेज है उसमें मुझे सक्सेस एंड ग्रोथ की एनर्जीज मिल रही है, आ, जो कि साफ ये कह रही है कि आपके रिलेशनशिप में अब एक न्यू ग्रोथ होती हुई दिख रही है। देखिए कार्ड के अकॉर्डिंग, और इस समय जितने भी लोग एनर्जीज को रीड कर पा रहे हैं, जितने भी लोग हैं मेरे साथ जुड़े हुए हैं मेरे साथ, या जितने भी लोग इस रीडिंग को देख रहे हो, मैं आपको ये बोलूँगी कि रिलेशनशिप में एक बेहतर टाइम आने वाला है आपके रिलेशनशिप में। क्या होता है ना कि रात जब बहुत ज़्यादा अंधेरा हो जाता है ना, उजाला तभी दिखाई देता है। हर रात के बाद सवेरा होता ही होता है। ऐसा हो ही नहीं सकता है कि रात हो और सवेरा ना हो। रात होती ही इसीलिए है ताकि सवेरा हो, ठीक है। तो यहाँ पर जो सक्सेस एंड ग्रोथ का कार्ड आया हुआ है वो एक पॉजिटिविटी को लेकर आ रहा है। मतलब आपके रिलेशनशिप में आप जितना स्ट्रेस करना था आप कर चुके हो, जितनी प्रॉब्लम्स फेस करनी थी आप कर चुके हो। जिस पर्सन ने अभी तक आपको नहीं समझा, आपके प्यार को नहीं समझा, आपके रिश्ते को नहीं समझा, आज वही पर्सन आपके प्यार को भी समझ रहा है और रिश्ते को भी समझ रहा है। और कहीं ना कहीं ये जो कार्ड है बेसिकली ये आपके पार्टनर की उस एनर्जीज को बता रहा है कि अगर आप नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में हैं और बिल्कुल आप अलग हो चुके हो और कोई भी कॉन्टेक्ट है ही नहीं, तो आप ये देखो इनकी एनर्जीज़ को। ये एनर्जीज़ यहाँ पर ये कह रही है कि आपका पार्टनर आपसे कांटेक्ट करना चाहते हैं, ये आपको कॉल भी आ, करना चाहते हैं एंड बहुत बेसब्री से अब इंतज़ार कर रहे हैं कि इन, क्योंकि देखिए इन पर्सन ने कहीं ना कहीं सडन मूव ऑन किया था आपसे, अचानक से आपके रिलेशनशिप को या फिर अचानक से जो है वो आपके रिश्ते को उन्होंने ब्रेक कर दिया था, या अचानक से ही ये पर्सन आपकी लाइफ से चले गए थे। बट अब जो सिचुएशन मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है उस सिचुएशन में मुझे ये पर्सन आपकी लाइफ में लौटने की जो बेचैनी होती है ना, वापस आने की, कि मतलब अगर हम किसी के प्यार को नहीं समझते हैं, किसी की फीलिंग्स को नहीं समझते, जो कि यहाँ पर इस कार्ड में दिख रहा है, इनको अफसोस हो रहा है, इनको पछतावा हो रहा है, ठीक है। तो मतलब कहीं ना कहीं जो सिचुएशन आप चाहते थे कि हाँ भाई मेरे मेरी रिलेशनशिप को समझे, मेरे प्यार को समझे। आज मुझे वही चीज़ आपके पर्सन की एनर्जीज़ को देखकर लग रहा है कि हाँ डेफिनेटली समय आ गया है, अब आपके रियूनियन का समय आ गया है। अब वो समय जिसका आप इंतज़ार कर रहे थे काफ़ी लंबे टाइम से, जजमेंट का कार्ड मेरे हाथ में है, तो कहीं ना कहीं यूनिवर्स आपको सपोर्ट करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। फ्लो में जा रही है ये एनर्जीज, ये वाली एनर्जीज फ्लो में जा रही है, तो गोइंग विद द फ्लो का कार्ड है। मीन्स पहले जैसा रिश्ता, जो रिश्ते में आप ये सोच रहे थे कि अब मेरा रिश्ता पहले जैसा होगा कि नहीं होगा, तो डेफिनेटली पहले जैसा रिश्ता यहाँ पर दिख रहा है। करियर को लेकर भी मुझे कुछ ऐसी सिचुएशन दिखाई दे रही है कि आप करियर में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस फील कर रहे हो या फिर करियर में प्रॉब्लम्स आप फेस कर रहे हो। तो मैं यहाँ पर बोलूँगी आपसे कि जजमेंट का कार्ड है, तो करियर हो चाहे रिलेशनशिप हो, कमिंग डेज में जो सिचुएशन आपकी दिख रही है वो बहुत ही ब्यूटीफुल दिखाई दे रही हैं और बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रही है, ताकि जो भी एनर्जीज़ मैंने आपके लिए रीड की है वो एनर्जीज़ आपके साथ मैच करें। इफ़ आप पॉजिटिव रहते हैं या बहुत ज़्यादा मतलब एक आपकी जो थिंक है, जैसे कि मैंने फ़ील की है, वाइब्रेशन मुझे जो मिली है कि आप देर रात तक जागते रहते हो और एक स्ट्रेस आपके माइंड में ऑलवेज रहता है, ठीक है, तो ओवर थिंकिंग आप करते हो, तो वो नहीं करना है। और मेडिटेशन तो आपको एवरी डे करना ही करना है, मॉर्निंग टू मॉर्निंग में कर सकते हैं आप, इवनिंग में कर सकते हैं, अपने टाइम के हिसाब से सेट कर सकते हैं अपना टाइमिंग, लेकिन पॉजिटिव रहने की बहुत ज़रूरत है। So guys, I hope so connect की होगी मेरी रीडिंग, और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। एंड कॉन्ग्रेचुलेशन मैं बोलूँगी अपने उन सभी लोगों को जिनका रियूनियन हुआ है अभी, तो नेम भी लेना चाहती हूँ मैं उन लोगों के। एक रोहित है और प्रिया है और स्वाति है, आप सभी लोगों को जो है वो मुबारक हो, एंड अमित ऑल्सो। सो मैं अगर किसी का नाम लेना भूल गई हूँ तो सॉरी, मैंने जो लिस्ट बनाई थी आपके रियूनियन के नेम्स की, वो लिस्ट मैं मैंने अभी लेकर नहीं मैं आई हूँ, इसलिए मैं नेम हो सकता है कि मैं भूल गई हूँ, तो मैं उनका नाम जो है वो अगली रीडिंग में ज़रूर लूँगी। And congratulation to all of you, आप अपनी लाइफ में हैप्पी रहें और हमेशा ईश्वर आपको ब्लेस करे। And take care guys, bye bye, आशीर्वाद।